उत्तर प्रदेश के मैनपुरी लोकसभा उपचुनाव में अपर्णा यादव बिष्ट को उम्मीदवार बनाने की बीजेपी वाली चर्चाओं पर विराम लग गया है। मैनपुरी के लोकसभा उपचुनाव में बीजेपी ने रघुराज शाक्य को टिकट देकर अपर्णा को उम्मीदवार बनाने की चर्चाएं खत्म कर दी हैं। रघुराज शाक्य वही शख्स हैं जो खुद को मुलायम सिंह यादव और शिवपाल यादव का चेला बताते हैं। रघुराज शाक्य को टिकट देकर बीजेपी ने यहां पर शाक्य वोटरों को अपने पाले में करने की कोशिश की है, लेकिन दूसरी ओर अपर्णा यादव को टिकट न देने के पीछे एक बड़ी रणनीति की तरफ भी इशारा किया गया है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और बीजेपी से जुड़े कुछ वरिष्ठ पदाधिकारियों ने इस बात के संकेत दे दिए हैं कि अपर्णा यादव आगामी नगर निकाय चुनाव में उत्तर प्रदेश में बीजेपी का बड़ा चेहरा बनने वाली हैं। जिन अपर्णा यादव को लखनऊ की कैंट सीट से टिकट देने की तैयारी थी, अब उन्हीं अपर्णा यादव को इस बार लखनऊ की नगर निगम सीट से दावेदार बनाया जा सकता है। अपर्णा यादव से पहले नगर निगम की सीट संयुक्ता भाटिया के पास है। इसके पहले ये सीट उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री रहे दिनेश शर्मा के पास थी। माना जा रहा है कि अपर्णा यादव को नगर निकाय के चुनाव में बीजेपी लखनऊ की सीट से मेयर का चुनाव लड़ा सकती है। अगर ऐसा होता है तो ये एक बड़ा सियासी फेरबदल होगा, लेकिन ये सब भी संभावनाओं जितना है, उन्हीं संभावनाओं जितना कि मैनपुरी में अपर्णा यादव को डिम्पल के सामने उम्मीदवार बनाया जाए। बीजेपी की राजनीति को करीब से समझने वाले पत्रकार योगेश मिश्रा कहते हैं कि अगर अपर्णा यादव को मैनपुरी से उम्मीदवार बनाया जाता तो यह मुकाबला यादव बनाम यादव का होता। दोनों बहुएं मुलायम कुनबे से आती थीं, इसलिए बीजेपी को इससे कोई लाभ ना मिलता और यादव बनाम यादव की लड़ाई में सिर्फ राजनीतिक नुकसान ही होता, इसके अलावा कोई और संभावना नहीं बनती। जानकार कहते हैं कि बीजेपी ने अपने सियासी नफे नुकसान को देखते हुए ही अपर्णा यादव को मैनपुरी सीट से टिकट नहीं दिया। बीजेपी चाहती है कि अब लखनऊ की सीट से अपर्णा को दावेदार बनाया जाए। इस सीट पर आरक्षण का निर्धारण होने के बाद ही कैंडिडेट का फैसला होगा। वहीं दूसरी ओर पत्रकार अरुणवीर सिंह कहते हैं कि मैनपुरी का रण इतना आसान नहीं है। अपर्णा यादव भले ही मुलायम सिंह यादव की बहू हो, लेकिन असल में राजनीतिक विरासत की बात Dimple Yadav पर आकर टिक जाती है। वहीं दूसरी ओर अगर अपर्णा मैनपुरी से बीजेपी के टिकट पर चुनाव लड़ती तो ये मुलायम परिवार के खिलाफ खुली बगावत होती। बगावत ऐसे माहौल में होती जिसके कुछ दिनों पहले ही मुलायम सिंह यादव का निधन हुआ है। अगर मुलायम के जाने के बाद खाली हुई सीट पर अपर्णा दावेदारी करती तो ये साफ होता कि उनके मन में मुलायम सिंह यादव के फैसले और मुलायम सिंह यादव के परिवार के प्रति कोई सम्मान नहीं है। ये बगावत परिवार के खिलाफ बगावत होती और इसका फायदा सिर्फ बीजेपी को मिलता। शायद अपर्णा ने इसी कारण इस फैसले को नहीं लिया और बीजेपी भी उन्हें उतारने को राजी नहीं हुई। कारण जाति समीकरण से लेकर तमाम अन्य भी थे, लेकिन अब मामला लखनऊ के नगर निगम सीट का है जिसको बीजेपी अपना एक मजबूत किला मानती है। अगर निकाय चुनावों में बीजेपी अपर्णा को उतारती है तो ये बात एक बड़ा कदम होगी, लेकिन जरूरी ये भी है कि राजनाथ सिंह अपर्णा यादव के नाम पर सहमति दें, वही राजनाथ सिंह जो लखनऊ के सांसद हैं। फिलहाल राजनाथ और अपर्णा के बीच कोई करीबी रिश्ते नहीं दिखते। अपर्णा के पोस्टर तक पर राजनाथ सिंह का चेहरा नहीं दिखता है। अगर अपर्णा को उम्मीदवार बनना है तो राजनाथ को इसके लिए राजी करना होगा, जो एक बड़ा कदम होगा। पत्रकार योगेश मिश्रा कहते हैं कि राजनाथ सिंह की सहमति के बिना अपर्णा को लखनऊ से उम्मीदवार बनाना बेहद मुश्किल होगा और अगर राजनाथ नहीं चाहेंगे तो अपर्णा को टिकट भी नहीं मिल सकता, ये बात भी तय है। उत्तर प्रदेश की राजनीति में राजधानी लखनऊ की सीट अपर्णा यादव को दी जाए, इसके लिए राजनीतिक घटनाक्रम देखने लायक होंगे। लेकिन बीजेपी इस बार फिर से संदेश देने की कवायद कर रही है। लखनऊ के निकाय चुनाव में क्या होता है ये देखना दिलचस्प होगा, लेकिन ये बात भी तय है कि जो अपर्णा यादव काफी दिनों से बीजेपी के साथ अपने परिवार की ही खिलाफत कर रही हैं, उन्हें आज तक बीजेपी से कोई खास पद नहीं मिल पाया है। nbt ऑनलाइन की रिपोर्ट।